Hey everyone, welcome back. And इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं high order functions and callbacks in JavaScript. So high order functions क्या होता है, कॉल बैक फंक्शंस क्या होता है, सब कुछ डिटेल में इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं दैट हाई ऑर्डर फंक्शन होता क्या है। तो अगर हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं दैट एक फंक्शन जो एक फंक्शन को ही एज आर्ग्यूमेंट लेता है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, high order function. Okay, and ये कॉल बैक क्या होता है, मैं इसको कोड में बताऊंगा। So as of now you should understand that अगर एक फंक्शन एक फंक्शन को ही आर्ग्यूमेंट में एक्सेप्ट करता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, हाई ऑर्डर फंक्शन। अब इसके क्या बेनिफिट्स हैं, why do we need that, या फिर उसका मतलब क्या है, वो हम अभी समझते हैं। तो एक एग्जांपल लेते हैं। लेट से मेरे पास एक फंक्शन है, ठीक है, जो ना दो नंबर्स को ऐड करता है, सिंपल दो नंबर्स को ऐड करता है। So you will say add, है ना, और तुम क्या करोगे, तुम इसमें दो आर्ग्यूमेंट्स लोगे। एंड अभी तक हम क्या कर रहे थे, हम रिटर्न कर देते थे ए प्लस बी, नॉर्मली हम यही कर रहे थे। And I can say add, and let say मुझे टी टू और फोर को ऐड करना है, and what I can do, I can even console dot log it, है ना। तो मैं इसको अगर कंसोल डॉट लॉग करता हूँ so you can see I am getting six as the output. तो अभी तक हम सिंपली ये कर रहे थे, बट what if मुझे इसको एक हाई ऑर्डर फंक्शन के परस्पेक्टिव से करना हो या फिर मुझे कॉल बैक के थ्रू करना हो, तो उसका मतलब क्या है, हो सकता है ये एडिशन एक ऐसा टास्क हो जो थोड़ा सा टाइम लेता हो, करेक्ट। हो सकता है कि यार ये ना एक बहुत ही टीडियस सा टास्क है, मतलब हो सकता है इसको किसी एपीआई में लेके जाना है टू और फोर को फिर प्लस करना है, एंड इसमें टाइम लग सकता है, ठीक है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इसको बोल सकता हूँ यार एक काम करो, तुम ना ये काम करते जाओ, ठीक है, एंड जब तुम्हारा ये काम हो जाएगा ना तब ना ये मेरा एक फंक्शन है, मतलब तुम इसको रन कर देना, कुछ इस तरह की सिचुएशन। लेट से, ठीक है, एक काम करते हैं, यहाँ पर ना एक थर्ड आर्ग्यूमेंट पास करते हैं जिसको हम कुछ भी नाम दे सकते हैं। लेट से मैंने इसको नाम दिया सी बी, ठीक है, C B stand for call back, ठीक है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं ना पहले ए और बी को प्लस कर लेता हूँ। So I can say result equals to A plus B, मतलब सपोज ये कुछ बहुत ही मुश्किल सा टास्क है, फिर ना मैं क्या करूँगा, इस कॉल बैक को रन कर दूंगा और इसके अंदर मैं रिजल्ट को पास कर दूंगा, ठीक है। अब इसका मतलब क्या हुआ, तो इस फंक्शन को अब हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, मैं क्या बोल सकता हूँ कि यार ये जो ऐड फंक्शन है ना, ये ना टू और फोर को प्लस करेगा, एंड थर्ड आर्ग्यूमेंट में ना मैं इसमें एक फंक्शन पास कर सकता हूँ, ठीक है, कि जब ये टू और फोर प्लस हो जाएंगे ना तो मेरे पास जो रिजल्ट है ना, वैल्यू जो है ना, वो यहाँ पर आ जाएगी। तो मैं क्या बोल सकता हूँ, कंसोल डॉट लॉग वैल्यू, ठीक है। So you can see that हमारा कोड बिल्कुल सही चल रहा है। तो इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, दैट ये जो मेरा ऐड फंक्शन है ना, ये एक हाई ऑर्डर फंक्शन है। क्यों? बिकॉज ये हाई ऑर्डर फंक्शन क्यों है? बिकॉज ये एक फंक्शन को एज अ आर्ग्यूमेंट एक्सेप्ट कर रहा है। तो ऐड क्या है मेरा, एक हाई ऑर्डर फंक्शन। और जो ये फंक्शन आर्ग्यूमेंट है ना, कॉल बैक जिसको हम बोलते हैं, इसको, इस चीज़ को हम बोलते हैं कॉल बैक। बेसिकली मैंने क्या किया, मैंने अपना कुछ भी काम किया, ठीक है, हो सकता है बहुत ही लंबा काम था, मैंने अपना काम खत्म किया और लास्ट में मैंने रिजल्ट कैसे पास कर दिया, मैंने कॉल बैक पास कर दिया। मैंने क्या किया, कॉल बैक बेसिकली एक फंक्शन को रन कर दिया। इसको सी बी नाम देना जरूरी नहीं, you can just call it anything. तो मैंने इसको सी बी क्यों बोला, because that stands for call back. तो मैंने क्या बोला, मैं ना तुम्हारे इस फंक्शन को रन कर दूंगा। हम एक फंक्शन को रन कैसे करते हैं, अगर इस ऐड फंक्शन को रन करना है, हम ऐसे रन करते हैं ना। तो बेसिकली मैंने क्या किया, मैंने अपना फंक्शन यहाँ पास कर दिया कॉल बैक में और कॉल बैक को कॉल कर दिया by giving this result as an argument. Let's say मेरे पास एक फंक्शन होता, ठीक है, जिसका मेरा नाम होता शो रिजल्ट। तो इसमें तुम्हें रिजल्ट पास करना है लेट से, ठीक है। और ये क्या करता, ये कंसोल डॉट लॉग करता है ना शो रिजल्ट, ये कंसोल डॉट लॉग कर देता रिजल्ट को। तो तुम इस फंक्शन को कॉल कैसे करते, तुम इस फंक्शन को बोलते शो रिजल्ट लेट से थर्टी फोर, तो थर्टी फोर आ जाता। बस मैंने क्या किया, इसको खुद कॉल ना करके मैंने इस शो रिजल्ट को यहाँ पर ऐसे आर्गूमेंट में पास कर दिया। तो ये शो रिजल्ट कॉल बैक में चला गया। कॉल बैक जब कॉल हुआ उसने क्या किया, पैरामीटर में रिजल्ट डाल दिया। तो बेसिकली ये रिजल्ट यहाँ आया एंड कंसोल डॉट लॉग हो गया। तो बेसिकली ये जो सी बी है ये क्या है, कॉल बैक, और ये पूरा जो ऐड फंक्शन है ये क्या है, एक हाई ऑर्डर फंक्शन, ठीक है। इसको तुम शॉर्ट फॉर्म में भी लिख सकते हो, like this is one way of doing it. I can even do it like एक एरो फंक्शन है ना। और मैं यहाँ पर क्या लिख सकता हूँ, मैं बोलूँगा कंसोल डॉट लॉग एंड मुझे क्या चाहिए, वैल्यू चाहिए, correct. So I can say value, तो मैं यहाँ पे V A L stand for value कुछ भी लिख सकता हूँ and I can say value. तो ये ऐसे भी बिल्कुल सही चलेगा, राइट। ये एक शॉर्ट फॉर्म है। अब arrowfunctions यूज़ कर रहे हैं तो एक और तरीका भी, I can even remove this braces, ठीक है। इस पैरेंथेसिस को भी रिमूव कर सकते हैं, वो मेरा प्रीटियर ऑटोमेटिकली लगा देता है। But you can even say that value, मतलब मैं इसको हटा सकता हूँ, तो ये भी एक वैलिड ऑपरेशन है। तो बेसिकली मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, एक arrowfunction पास कर रहा हूँ जिसके अंदर वैल्यू एक आर्ग्यूमेंट है जो ये रिजल्ट से आएगा, एंड यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग क्या कर दिया, वैल्यू जो भी मैंने मतलब करना था वो अपना काम कर दिया। So this is also valid operation. तो इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, कॉल बैक फंक्शन बोलते हैं। ये कहाँ हैंडी होता है, जब तुम कुछ ऐसा टास्क करते हो ना जो टाइम कंज्यूमिंग होता है, जिसमें कुछ टाइम लगता है। जैसे ठीक है ए प्लस बी तो यार एक इंस्टेंटली रिजल्ट दे देता है, बट हो सकता है यहाँ पर मेरे पास कुछ ऐसा था जो थोड़ा टाइम लेता है, राइट, जो maybe three to four seconds लेता हो। तो उस केस में what you can do, you can pass a call back function जिसमें तुम्हारे पास रिजल्ट अवेलेबल हो जाए। तो इस, तो अभी मैं क्या कर सकता हूँ, I can say add करो यार, एक काम करो फोर हंड्रेड में टेन को ऐड कर दो, एंड जब तुम्हारा काम हो जाएगा मुझे यहाँ पे रिजल्ट दे देना, है ना, मुझे यहाँ पे रिजल्ट दे देना, और मैं रिजल्ट के साथ कुछ भी कर सकता हूँ। तो I can even console dot log the result, correct. And जब मैं इसको रन करूँगा so I am getting four hundred and ten as the output, correct. So basically हम क्या कर रहे हैं, एक कॉल बैक को पास कर रहे हैं। तो कॉल बैक बेसिकली जिस फंक्शन को कॉल किया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, call back function. And high order function क्या होता है, बेसिकली जो फंक्शन एक फंक्शन को एज अ आर्ग्यूमेंट एक्सेप्ट कर सके उसको हम क्या बोलते हैं, एक हाई ऑर्डर फंक्शन।
ओके, तो ये तो हुआ एक चीज़ ना। There is one more thing, आपको पता है क्या एक फंक्शन एक फंक्शन को रिटर्न भी कर सकता है? अब इसका क्या मतलब? Let's say what I do, एक कॉल बैक तो है ही है, I can even say return, ठीक है, कि रिटर्न करो एक फंक्शन जो बेसिकली क्या करता है, कंसोल डॉट लॉग कर दे रिजल्ट को, ठीक है। सो मैंने क्या किया, इस रिजल्ट को यहाँ पे पास कर देते हैं। तो मैं क्या कर रहा हूँ, ये बेसिकली जो है ना फंक्शन ऐड, ये कॉल बैक तो कर ही रहा है, कोई बात नहीं, ये ना एक रिटर्न कर रहा है एक arrowfunction, ठीक है। इसको तुम सिंपल फंक्शन के फॉर्म में भी लिख सकते हो, you can even say like function करके, है ना, और इसमें तुम क्या कर सकते हो, कंसोल डॉट लॉग कर सकते हो, बट ठीक है, आई प्रेफर arrowfunction. तो ये जो ऐड फंक्शन है ना, ये एक फंक्शन ही रिटर्न कर रहा है। अब इसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, लेट से मैंने कॉल बैक फंक्शन नहीं दिया, ठीक है, मैं क्या करता हूँ, कॉल बैक फंक्शन को अनडिफाइंड कर देता हूँ, तो मुझे कॉल बैक फंक्शन देना ही नहीं, ठीक है। या फिर एक काम करते हैं अंडरस्टैंडिंग के लिए, यहाँ पर ना खाली फंक्शन छोड़ देते हैं, ठीक है, ये एक खाली फंक्शन है और ये भी खाली फंक्शन है, तो बेसिकली हम कॉल बैक को इग्नोर कर रहे हैं। अब मुझे, अब ये क्या कर रहा है, ये रिटर्न क्या कर रहा है, एक फंक्शन रिटर्न कर रहा है ना, जो क्या करता है, कंसोल डॉट लॉग करता है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, I can even say let result function, ठीक है, एक रिजल्ट फंक्शन आएगा equals to add two and four, ठीक है। अब देखो जब मैं इसको सेव कर रहा हूँ, क्या कुछ कंसोल डॉट लॉग हो रहा है? नहीं हुआ। क्या इसने क्या किया, ऐड तो कर दिया और इसने क्या किया, एक फंक्शन रिटर्न कर दिया, वो फंक्शन यहाँ आ गया, ये क्या है, एक फंक्शन है, राइट। अब मुझे क्या करना, अब मैं क्या करता हूँ, इस रिजल्ट फंक्शन को जैसे ही मैं कॉल करूँगा I will get six, because हमने यहाँ पे पैरामीटर्स क्या पास किए थे टू एंड फोर, ठीक है। So basically you can even return a function from a function. तो ये पर्टिकुलर फंक्शन इस पे असाइन हो जाएगा और इसको मैंने कॉल कर दिया। So now I can even have a adder, basically दो नंबर्स को ऐड करने वाला मैंने फंक्शन बना लिया खुद ब खुद, करेक्ट। तो ये भी एक वैलिड ऑपरेशन है javascript में। तो I hope कि आपको एक थोड़ा सा आइडिया लग गया होगा दैट हाई ऑर्डर फंक्शन क्या होता है। बेसिकली जो एक कॉल बैक फंक्शन को एक्सेप्ट कर सके। कॉल बैक क्या होता है, जिस फंक्शन को हमने आर्ग्यूमेंट में एक्सेप्ट किया उसको हम क्या बोलते हैं, कॉल बैक। तो एक कॉल बैक के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, हम वैल्यू को रीड कर सकते हैं दैट इसका रिजल्ट क्या आया। एंड ये कहाँ यूज़ होता है, जब तुम्हारा कुछ ऐसा टास्क हो जो थोड़ा टाइम लेता हो, ठीक है। जैसे हम आने वाली वीडियोस में ए पी आई कॉलिंग के बारे में पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम कॉल बैक फंक्शंस को यूज़ करेंगे। And similarly you can even return a function from a function which is a valid operation. So इस वीडियो में मैं बेसिकली आपको high order functions and callbacks के बारे में बताना चाहता था। सो आई होप कि आपको कॉल बैक फंक्शंस के ऊपर एक थोड़ा सा आइडिया लग गया होगा, high order functions and callback functions, and ये सही में बहुत यूजफुल है। एक चीज़ बताता हूँ, पुरानी javascript में जब प्रोमिसेस नहीं होते थे तो कॉल बैक्स बहुत ज़्यादा वाइडली यूज़ होते थे, लेकिन कॉल बैक्स में एक छोटी सी प्रॉब्लम है जिसको हम बोलते हैं कॉल बैक हेल, ठीक है। वो क्या होता है वो आने वाली वीडियोज़ में समझाऊंगा। तो उसको रिप्लेस करने के लिए प्रोमिसेस क्रिएट किए गए जो बहुत ही क्लीन कोड में हेल्प करते हैं। So we'll talk about callback hell and promises in upcoming videos. So as of now you should understand the working of this callback, कि कॉल बैक हुआ क्या, कैसे काम किया, एंड एक फंक्शन से फंक्शन रिटर्न करने पे क्या होता है।
सो आई होप आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग होगी होगी एंड वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye bye, take care.